दोस्तों आपने टीवी इंडरस्टी में बहुत से सितारे देखे होंगे जिन्होंने शुरुआस से ही अपनी इस तरह से पहचान बनाई हुई है कि आज वो थोड़े भी समय के लिए टीवी इंडरस्टी से दूर नहीं गए और लगातार एक्टिंग करते हुए नजर आ रहे हैं और दर्शको को भी खूब दिल जीत रहे हैं लेकिन क्या आप जानते हैं टीवी इंडरस्टी में ऐसे भी कई सितारे हैं जिन्होंने काफी समय बाट टीवी पर कमबेक किया है पर आखिर कौन से हैं वो सितारे बताएंगे आज की हमारी इस वीडियो के जरिये अगर जा पाइल में करन कुंद्रा वीर के किरदार से टीवी पर वापसी कर रहे हैं जो अपने किरदार से दर्शको का दिल जीतते हुए फिर एक बार नजर आएंगे जिन्हें देखने के लिए दर्शक अभी से ही एक्साइट हो रहे हैं नमबर दो अदा खान अदा खान को आखरी बार नागिन पाइफ में गेस्ट अपिरेंस के तौर पर देखा गया था लेकिन अब साल 2023 में आपकी शेशा यानि अदा खान फिर एक बार नागिन 6 में वापस लोट कराई हैं जिनके एंट्री से दर्शक खुशी से जूम रहे हैं क्योंकि दर्शक कब से इंतजार कर रहे आधिती शेशा को नागिन सीरियल में देखने के लिए नमबर तीन आदिती शर्मा आदिती शर्मा चोकी टीव इंडर्स्ट्री से तीन साल से गायब थी जी हाँ इन्हें आखरी बार साल 2018 में सिलसिला बदलती रिष्टों कामी डॉक्टर मॉली का किरदार निभाते हुए देखा गया था तो वहीं अभी ये साल 2022 में शुरू हुए सीरियल कथा अनकही में कथा के किरदार से टीवी पर वापसी कर चुकी है नमबर चार शोईब इबराहिम अभी नेता शोईब इबराहिम भी इस लिस्ट में शामिल है क्योंकि शोईब को हम अक्सर व्लॉग्स और उनके अल्बम सॉंग्स में देखा करते थे पर ये टीवी सीरियल से काफी लंबी समय से दूर थे लेकिन अब शोई विपराहिम ने फिर एक बार टीवी इंडर्स्टी पर वापसी की वो भी स्टार भारत के सीरियल अजुनी से टीवी पर वो वापसी कर चुके हैं नमबर पांच श्रेता तिवारी लिस्ट की आखरी गड़ी में नाम शामिल है बिने इतरी श्रेता तिवारी का जिन्हें हमने आखरी बार खतरों के खिलाडी सीजन 11 में देखा था तो वहीं आप ये सीटीवी के सीरियल मैं हूँ अपराजिता में अपराजिता का किरदार निभा रही है जिसमें ये एक सिंगल मदर बनी हुई है और इनका ये किरदार भी दर्शकों को बहुत पसंदा रहा है वेल दोस्तों आपको इन सभी सितारों में से किस सितारे की वाफसी से सबसे ज़्यादा खोशी हुई आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं साथी टीवी इंडरस्टी से चुड़ी ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले